कोरोना का आतंक पूरे दुनिया में छाया हुआ है, लेकिन बिहार भी काफ़ी तेज़ी से संक्रमित होता जा रहा है। बिहार में कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या 24 हो गई है और ऐसे में राहत बचाव कार्य को लेकर भी सवाल उठ रहे हैं। विपक्ष का कहना है कि सरकार ने जो भी घोषणाएं की हैं वो ज़मीन पर कहीं दिख नहीं रहा है। जो बाहर से लोग आ रहे हैं उनकी जांच नहीं हो रही है प्रॉपर ढंग से, डॉक्टरों के पास अपनी सुरक्षा के लिए कोई किट नहीं है और लोगों तक खाने पीने की सामग्री नहीं पहुंच पा रही है। अभी मेरे साथ हैं आरजेडी के प्रधान प्रवक्ता bhaiVirendra, इनसे बात करते हैं। कोरोना का कितना खतरा है बिहार को संक्रमण का?
देखिए, काफी संक्रमण बढ़ रहा है और आने वाले दिनों में और भी खतरा बढ़ने वाला है। क्योंकि सरकार एक तो कोरोना से लोग ग्रसित है, दूसरा है गरीबी से ग्रसित है, जो भूखे भी मरने को मरने को तैयार हैं, सरकार उनके लिए कोई इंतजाम नहीं कर पा रही है। केवल रोज घोषणा कर रही है। लोग मन की बात कर रहे हैं, अरे देश की बात करो ना। बिहार में केवल भाषण हो रहा है और गरीबों के लिए कोई काम नहीं कर हो पा रहा है। इसलिए मैं मांग करूंगा सरकार से कि घोषणा कम, आपका जो घोषणा है उसको सरजमीन पर उतारिए, तभी हम इससे लड़ाई लड़ सकते हैं। और कोरोना से जो जूझ रहे हैं उसकी जांच होनी चाहिए, किट की व्यवस्था होनी चाहिए। जो डॉक्टर्स हैं, जो नर्सेस हैं, उसको भी किट नहीं मिल पा रहा है, जिसके वजह से वो कोरोना से ग्रसित लोगों का इलाज नहीं कर पा रहे।
सरकार दावा कर रही है कि हर जिलों के स्कूल में लोगों को रखा गया है जो बाहर से लोग आए हैं, 2 लाख के आसपास लोग आ चुके हैं बाहर से, प्रवासी मजदूर, उनको बाहर रखा गया है, उनको क्वारंटाइन किया जा रहा है और उनको खाने पीने की व्यवस्था की जा रही है, उनकी जांच हो रही है।
देखिए, कोई जांच नहीं हो रही है। जांच के नाम पर केवल डॉक्टर की टीम जा रही है और ये हाथ पर मोहर डाल दे रही है और पता पूछ रही है, पिता का नाम पूछ रही है, कहाँ रहते थे, कितना दिनों से रहते थे, यही पूछकर और ये यस करके उसको भर दिया जाता था। और गांव में जो स्कूल है, ये बात सही है, क्वारंटाइन करके रखा गया है, लेकिन एक गिलास पानी सरकार के द्वारा नहीं मुहैया कराया जा रहा है। लोग अपने घर से, उनका घर का खाना आ रहा है। और हमने ये सवाल उठाया था डीएम साहब से कि हमारे क्षेत्र में कई जगह ऐसा लोग है जो लोग आया है और उन लोगों को एक गिलास पानी नहीं मुहैया कराया जा रहा है, तो कहे कि नहीं सर, हम लोग को व्यवस्था नहीं है। हमने सरकार रोज कह रही कि उनके खाने पीने का सारा व्यवस्था हो, आप करे नहीं है, तो नहीं सर हो सकता है, लेकिन ऐसा है नहीं।
नहीं, आप विधायकों ने भी फंड दिया है विधायक निधि से।
बना रहे हैं। अब वो पैसे की सरकार को कमी नहीं है, कि वो हाथ पसारे। हम विधायक चाहे एमएलसी हो, माननीय विधायक हो, सब लोगों के फंड से 50-50 लाख रुपया लिया गया है और जिनको और भी ज्यादा हो सका है तो दिया है। हमने पचास, चालीस लाख अलग से रुपया दिया है कि हमारे क्षेत्र में कोरोना से लड़ने के लिए जो सामग्री है, किट है, उसको बांटा जाए, लेकिन वो धरातल पर अभी नहीं आया है और पैसे की कमी नहीं। आखिर ये पैसा जा कहाँ रहा है? फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि बिहार में फिर एक घोटाला, कोरोना घोटाला होने वाला है और इसकी शुरुआत हो गई है। लोगों तक राहत कार्य नहीं पहुंच पा रहा है और जो गरीब हैं जिन्हें राशन देने की सवांग भर रही है सरकार, किसी भी गरीब को अब तक सरकार राशन नहीं मिल पाया है। और जो कार्डधारी नहीं है, जो गरीब है, जिसको सरकार के कमियों के वजह से नहीं कार्डधारी बनाया गया, क्या सरकार उसके लिए क्या कर रही है? इसलिए हर गरीब को राशन की व्यवस्था सरकार तत्काल करे, नहीं तो बिहार में भूखमरी होने वाली है, कोरोना से ज्यादा भूखमरी होने वाली है। और आपका जो आदेश है, गांव घर कस्बा के सारे लोग मानने को तैयार हैं और लॉकडाउन का सब समर्थन किया है।
लेकिन मरकज जमात के लोग जो सतासी से ज़्यादा बिहार में आ चुके हैं, उनके संक्रमित होने की संभावना व्यक्त की जा रही है, किसको इसके लिए दोषी मानते हैं?
नहीं, सरकार इसके लिए तो साफ तौर पे सरकार दोषी है, चाहे कहे वो कहाँ से आए हैं, चाहे वो प्लेन से आए हैं तो ये हवाई अड्डा पर होना चाहिए था, बस से आए हैं तो बस स्टैंड में होना चाहिए था, बाहर से आए हैं आपके बॉर्डर हैं वहां जांच होना चाहिए। कहीं न कहीं इसमें साजिश है और इस साजिश को नाकाम सरकार को करना चाहिए, इस पर काम करना चाहिए। केवल टीवी पर रोज आकर भाषण मत दीजिए, चुनाव का वक्त है, चुनावी राजनीति मत कीजिए और घोषणाओं की सरकार मत बनिए और राजनीति नहीं होनी चाहिए। हम सारे विपक्ष सरकार के हर फैसले के साथ हैं। हमारे
लेकिन आप जिस तरह से आरोप लगा रहे हैं bhaiVirendra, ये तो राजनीति ही है।
नहीं नहीं, राजनीति नहीं, हम ये आगाह कर रहे हैं कि ये हो रहा है। मेरे यहाँ क्वारंटाइन रूम बनाया गया है स्कूलों को, पंचायत भवनों को, लोग हैं उसमें, एक गिलास पानी सरकार के तरफ से नहीं दिया जा रहा है। तो ये राजनीति थोड़ी है, सच्चाई को मैं बयां कर रहा हूं और सरकार को संसाधन की कमी नहीं है, सरकार को उनको खाने पीने की व्यवस्था करनी चाहिए।
नहीं, डॉक्टर भी काफी डरे हुए हैं, उन, वो कह रहे हैं कि उनको चाहिए पर्सनल प्रोटेक्शन इक्विपमेंट, वो नहीं मिल रहा है। और कई जगहों से तेजस्वी यादव ने ट्वीट किया था वीडियो कि बगैर जांच के मुहर मार दिया जा रहा है।
निश्चित रूप से हमारे क्षेत्र में भी यही हो रहा है, हम रोज संपर्क में हैं और देश के कई राज्यों से हमारे क्षेत्र के लोग रहते हैं, वो फोन करते हैं तो जो सरकार का हेल्पलाइन और नंबर बिहार भवन का दिया गया है, मैं वहां देता हूं तो कहता लोग कि कोई उठाता नहीं है, लगता नहीं है, किसी से बात नहीं होती है। तो ये बताइए, फेक रूप से अगर आप मोबाइल नंबर दिए हैं या हेल्पलाइन नंबर दिए हैं तो कहीं नहीं, कहीं ना कहीं बिहार के लोगों को ठगने का काम किया जा रहा है और घोषणा हो रही है। इसीलिए लगता है कि कहीं ना कहीं बिहार की गाढ़ी कमाई का पैसे का ये लोग बंदरबांट करने का काम करेंगे।
आपकी पार्टी अब क्या करेगी?
अभी तो अभी तो साथ दे रही है, आगे भी साथ देगी, लेकिन जहां कमियां होगी उसको उजागर हमेशा हम करते रहेंगे आपके माध्यम से।
तो आप देख रहे हैं कि bhaiVirendra आरजेडी के प्रधान प्रवक्ता हैं और इनका कहना है कि लॉकडाउन का इनकी पार्टी ने साथ दिया है, समर्थन किया है, वो करते भी रहेंगे आगे, लेकिन अगर राहत बचाव कार्य के नाम पर कोई घोटाला होगा, घपला होगा, तो चुप उनकी पार्टी नहीं बैठने वाली।